हेलो दोस्तो मैं हूँ यादेश और हमारी यूटीब चैनल प्रांसी कंप्प्टर क्यान में आपका स्वागत है कि दोस्तो जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि डेश्टोप कंप्प्टर के अंतरगत मानुटर, स्क्रीन, कीबोड, माउस और सीपउ के बारे में जानेंगे तो दोस्तो आज हम सुरुआत करते हैं सीप्वू से तो CPU क्या होता है दोस्तों CPU की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम जान रहते हैं दोस्तों desktop computer desktop के भारे में मैंने बताया था दोस्तों कि एक मेज की सहाथा से जिस computer को हम जो मिलेते हैं वह हमारा desktop computer होता है जैसे कि आप image की माध्यम से देख पारे हैं दोस्तों अहां पर आपको दिख रहा है monitor screen आपको CPU दिखाई दे रहा है keyboard अहमाउट तो यह चारों मिलकर ही हमारा desktop तैयार होता है दोस्तों चीश में हमारा सबसे पहला भाग आ रहा है CPU तो दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं दोस्तों CPU के बारे में CPU का आपको image दिखाई दे रहा है दोस्तों जैसे कि हम इसकी बात करें CPU को हम बोलते है Central Processing Unit Central Processing Unit का मतलब होता है दोस्तों केंदरी संसाधनी काई यानि कहने का मतलब यह है दोस्तों कि computer के अंतरगर CPU अपने आपको तो चलाता ही है साथ में वो अन्य machine को भी चलाता है जैसे कि monitor है आप अगी board है mouse है इन सभी को वह संचादित करता है इस तरीके से CPU का कार्य होता है दोस्तों CPU के अंतर कर सबसे पहला बटन आता है दोस्तों on-off बटन और दूसरा होता है restart बटन या restore बटन तो यहां पर दोस्तों यहां पर हम बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों on-off बटन की दोस्तों on-off बटन जरूर बोलते हैं दोस्तों लेकिन हम जो है इसक सब्सक्राइब करने के लिए करते हैं तो दोस्तों जब हम computer को चालू करते हैं तो ऊपटन का येज़ करते हैं तो यहां मांडिर स्क्रेण से धिक्टर दिखाई दिनी लगता है जहां की बोड по हो से चायता से कारे कर सकते हैं दोस्तों और शब अे मिद्टी दोस्तों कक्या कुषग कारते हैं तो इसके लिए धोस्तों हम हमाई के स्टाइड बटन में जाते हैं और स्टाेड बटन में जाने के बाद यहां पर सचों डूकर्टर को आप भी कर सकते हैं directly दोस्तों हम power button को off नहीं करते हैं दोस्तों इस से जो है computer को negative फिक परता है computer जादी खराप हो जाता है दूसरा होता है दोस्तों हमारा reset button या restart button दोस्तों जब कभी हम computer से काम लेते हैं तो computer भी एक मानाव की तरह ठक जाता है यानि जब हम अधिक समय तक कारे कर रहाते है computer को तो वह जो है धकान महसुस करता है ऐसी सिति में computer से पुना कारे लेने के लिए हम computer को restart करते हैं दोस्तों इसके बाद आता है दोस्तों हमारा computer के अंदर दो light होते हैं दोस्तों एक green light होती है दूसरा होता है red light जब computer को हम चालू करते हैं तो दोस्तों यह computer में हमारे green light की जानकारी को बताता है यानि green light जल जाता है यानि इस इस्थिति को बताता है दोस्तों कि हमारा computer चालो है यानि computer को जब हम चालो करते हैं और जब तक हम बन नहीं करते हैं तब तब यह light जलते रहता है यानि computer अपनी on positions की इस्थिति को बताता है यहां पर दूसरा लाइट होता है दोस्तो रेड लाइट जब कंप्यूटर को कोई निर्दे से कमांड देते हैं तो यहां का होता है दोस्तो की लाइट जलता है और जलने के बाद का होता है दोस्तो यहां बंद हो जाता है तो यहां दोस्तो हमारी कंप्यूटर की जनकारी जि जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर एक image को देख रहे हैं आप देख पा रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पर हमारे सामने एक CPU दिखाई दे रहा है जिसको हम बोलते हैं दोस्तों कैबिनेट इसके अंदर हमको SMPS मिलता है जो power supply करता है जैसे कि दोस्तों हम main world से power लेते हैं CPU में तो य जहाँ पर motherboard, processor, RAM, आपका DVD writer, hard disk और आपका यहाँ पर CPU fan, floppy disk drive और system है आज ही सभी device मिलकर एक CPU तयार करता है दोस्तों तो इस तरीके से हमारे computer के अंतरगा CPU की जानकारिया है जोस्तों उसके बाद आता है दोस्तों दूसरे नंबर पर हमारा desktop के आप बात करें देश्टॉक क यहाँ कर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आप देख पा रहे है monitor screen pictures आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपसब से पहला जो खाली भाव दिख रहा है चारों तरफ का भाव जिसको हम बोलते हैं दोस्तों desktop अब desktop के अंतर कर दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर कोई application तो यह सारी दोस्तों icon या menu कहलाते हैं नीचे की तरफ अगर हम देखें दोस्तों तो यहाँ पर पतला सपट्टी बना हुआ होता है जिसको हम बोलते हैं taskbar taskbar की सहाता से दोस्तों हम यह जानते हैं कि मारा कौन सा program फुला हुआ है इसकी हम जानकारी देख स सकते हैं अगर हम देखें दोस्तों तो हमको date and time की जानकारी दिखाता है साथ में हम internet connectivity की जानकारी देख सकते हैं और अगर हम कोई device कनेक्ट करते हैं तो उसकी notification भी यहाँ पर से हम देख सकते हैं और laptop की left site की हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर हमको दिखाए देता है start button start button की सहता से हम अपने किसी अन्य applications पर कारे कर सकते हैं जैसे कि दोस्तों यहाँ पर desktop में आप देख पा रहे हैं बहुंच सारे application दिखाए दे रहे हैं हो सकता है ऐसा कोई application जो हमको desktop में ना दिखाए दे तो उस conditions पर हम क्या करते हैं तो यहाँ पर start button में जाते हैं और start button में जा यहां पर आप देख़ पार हैं दोस्तो मौस में हमको तीन मिलते हैं एक यहां पर मीघनर में जहांपर दिखा रहो हूँ वह होता है मारा CLECK Kanan दोसरा होता है यहां पर रइट क्लिक और देसरा होता है Stop regalhim click button की सहता से दोस्तों हम जो है किसी भी application को open कर सकते हैं यानि double click करने से उस applications पर कारे कर सकते हैं scroll button की सहता से जिस page पर है जैसे कि मैं यहाँ पर google में जा रहा हूँ और google में जाने इस page को पूरा नहीं देख पा रहा हूँ तो यहां पर मैं scroll करने से उस जानकारी को देख पा रहा हूँ तो दोस्तो किसी page को उपर नीचे करने के लिए हम जो है scroll button का इस्तमाल करते हैं और right click का यूज़ जैसे कि यह depend करता है दोस्तो उस software area applications के उपर की right click से related functions बना है कि नहीं दोस्तो हम यहां पर right click करते हैं तो हमारे सामने यहां पर refresh औप्ति है या other options का यूज़ करते हैं तो दोस्तो द्टाप से related right click features बना हुआ है इसलिए जो है दोस्तो हम उसका कर पाएंगी उसी तरही के से दोस्तो जैसे कि word का हम use करते हैं तो word file में हम जैसे की जाते हैं तो यहां बर भी अगर हम right click करते हैं तो right click से related functions हमको दिखाई देने लगता है तो यह depend करता है दोस्तों उस software या applications को उपर जहां पर इसके लिए कोई key बना है या नहीं हर एक software में हमको right click से related कारें नहीं मिलेंगे उसके बाद last time में आता है दोस्तों हमारा keyboard की अगर हम बात करें दोस्तों अगर आप computer में बैठे हैं और अगर आपके पास keyboard available है तो आप इसकी जानकारी अच्छे से देख पाएंगे सबसे पहला आता है दोस्तों हमारे सामने escape की कि इसके की क्या होता है तो जब कभी हम कोई application open करते हैं यह ऐसा application यह ऐसा accounting software जिसे हम बाहर नहीं को निकल पाते उससे बाहर निकलने के लिए हम escape की का यूज ना करके close button को अगर हम click भी करें तो वहाँ से close नहीं होता है ऐसी city में वहाँ से बाहर निकलने के लिए हम escape button का यूज करते हैं और तथा यहाँ पर हम escape button का दूसरा यूज दिये गए निर्देश को निरस्त करने के लिए भी करते हैं उसके बाद आता है दोस्तों हमारे सामने यहाँ पर F1 से ले करके F12 तक की की इसको हम होते हैं दोस्तों functions की यह F1 से F12 तक की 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 बोल के उपर भाग में होते हैं दोस्तों इनका प्रयोग कुछ विशेश कारों के लिए करने के लिए किया जाता है इनका प्रयोग लगभक सपी साप्टेयर में इसका अलग-अलग कार्य हो सकता है आगे हम देखें दोस्तों आता है typewriter की typewriter की की अगर हम बात देरें दोस्तों तो यह symbol से ले करके आपका ये equal plus तक आपका Q से ले करके ये bracket तक A से ले करके आपका ये slice तक और Z से ले करके आपका ये question mark तक ये हमारे typewriter की होते हैं दोस्तों जहां पर हम इसकी की सहाता से हम कुछ हक्षर, कुछ numbers ये symbol का हम इस्तवाल कर सकते हैं याने हमारे द्वारा किसी कारे को करने के लि यहां पर हम आगे देखें तो हमारे सामने आता है दोस्तो टैब की, टैब की क्या होता है दोस्तों जैसे कि मैं यहां पर आपको वार फैल खोल के दिखा रहा हूँ, जैसे कि दोस्तों यहां पर मैं एक नया फैल ले रहा हूँ और यहां पर अगर मैं देखा हूँ तो जैस से एक हिस आगे पढ़ जाता है अब जैसे कि मैं लिखना चाहता हूँ एक application तो मैं क्या लिखूंगा to the headmaster इस तरीके से मैं type कर सकता हूँ दोस्तो तो आधे से एक हिस दूरी बनाने के लिए हम जो है की का यूज करते हैं उसके बाद आता है दोस्तो caps lock key का दोहरा यूज होता है दोस्तो जैसे कि अगर हमने caps lock key को प्रेस किया जैसे कि यहाँ पर मैं word की सहयता से बताने का प्रयास करता हूँ अगर मैंने caps lock key को प्रेस किया तो यहाँ पर हमारे keyboard इसे को अगर वापास कर दिया जाया तो हम अंग्रे जी के चोट sì एक्षोरों मैं टाइप कर पाएंगे इसको कि इस दोस्तो C के निचे हमको सिट की दिखाए देता है और Shift की जो है क्योंकि दोस्तो जब हम को बीकार करते हैateurs आने हमचे की को जमाने के की बोड में कारी करते हैं तो दोस्तों जब हम right side का key यूज करते हैं तो हम left side का shift key यूज करते हैं और यहाँ पर left side का key यूज करते हैं तो यहाँ right side का shift key यूज करते हैं जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हम लिख पा रहे हैं तो capital में आ रहा है लेकिन दोस्तों करेंगे right side के hand से और left side के hand से हम shift को press करेंगे तो left side से हम shift press करेंगे और wide up आएंगे और उसके बाग बागी small में हम type करेंगे तो ऐसे city में जो है हम shift की का यूज करते हैं उसके बाद आता है दोस्तो control button यहाँ पर अगर की यूज करने के लिए होता है जैसे कि अभी दोस्तों मैंने यहां पर यूज किया मान के चलो दोस्तों इसको मैंने select किया और select करने बाद मैंने control c दबाया तो control c दबाने से दोस्तों यहां पर copy हो गया और control v दबाने से paste तो इस तरीके से shortcut की लेने के लिए हम यहां पर विपसाइट दोनों साइड मिलते हैं अल्टार की भी उसी तरीके से दोनों साइड मिलता है और यहाँ पर आप देख पारे हैं दोस्तो Windows की Control की के बाद आता है दोस्तो यहाँ पर Windows की Windows की क्या होता है दोस्तो जब हम मानगे चलो तो mouse की सहायता से हम किसी application को नहीं चुनना चाते, जैसे कि यहाँ पर start button में आये, और start button में आने इक बाद किसी applications को हम चुनना चाते हैं, पर हम क्या आते हैं, दोस्तों कि यहाँ पर हम keyboard की सहायता से किसी applications को open करें, तो हम windows key को place करेंगे, और windows key को place करने बाद हम arrow key की सहायता से उस applications को open कर सकते हैं, तो इस तरीके से भी हम कारी कर सकते हैं दोस्तों, उसके बाद आप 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 और अल्टर के सांक right side का numbering की मैं प्रेस करता हूँ जा इल्टर मैंने दबाया और यहाँ पर मैंने 0 125 क्यें तो कुछ अक्षर यहाँ पर आ रहा है दोस्तों जैसे कि यहाँ पर कुछ सिंबॉल तिस तरीके से जब हमको कोई symbol और कोई ऐसा अक्षर जो हमको keyboard की सहता से नहीं मिल पा रहा है उस सिस्थिती में लाने के लिए हम इसका इसमाल करते हैं उसके बाद आता है दोस्तों हमारे सामने यहाँ पर space की space की का यूज़ जो है दोस्तों यहाँ पर space देने के लिए होता है यानि दो सब्दों के बेच एक निशित दूरी बनाने के लिए जो हम keyboard का space की का यूज़ करते हैं उसके बाद आता है दोस्तों यहाँ पर back space की back space की की बाद रहे में अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर जो है सब से पहले आता है यहाँ पर जासके मैं word में जाता हूं और word में जाने की बात मैंने मान के चलो यहाँ पर कोई भी कारे की एगे दोस्तों इहाँ पर हो सकता है दिवांगन के जिगह में मैंने कलती से यहाँ पर aim ही लगा तो दोस्तों मैं सुधार करने के लिए backspace की को प्रेस करूँगा और ए दबा के in दबा दूँगा तो यहाँ पर क्या होता है दोस्तों एक तरीके से edit करना तो हमारे द्वारा गलत लिखे गए सब को सुधारने के लिए हम backspace की का यूच करते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इंटर की और यहाँ पर भी आप देखा रहे हैं इंटर की इंटर की का यूच को है दोस्तों एक लाइन से दूसरे लाइन में आने के लिए होता है जैसे कि यहाँ पर हमनी cursor को रखा अब यहाँ से हम दूसरी लाइन में जाना जाते हैं तो इस तरीके से जो है हम दूसर न्यूज करने से हम जो है right click से related features का उप्योग कर सकते हैं इसी तरीके से दोस्तों अगर हम keyboard का mouse pointer की प्रेश करें तो right click से related जो features खोलता है उसकी हम उप्योग में ले सकते हैं आज के लिए दोस्तों इतना ही आगे की वीडियो में हम और भी जानकारी जानेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे प्रेंसी कंप्यूटर ग्यान चैनल को like करें अपने दोस्तों के साथ share करें वा हमारी notifications को पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें वा bell icon को click करें धन्यवाद दोस्तों